सो हे गाइस, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं Technical Rewind. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किसी भी Tecno Smartphone में कैसे अपनी फ़ोटोज़, वीडियोज़ और रिकॉर्डिंग्स को आसानी से हाइड करके रख सकते हैं। और जो भी आप अपनी फ़ोटोज़, वीडियोज़ और रिकॉर्डिंग हाइड करेंगे वो ना ही आपकी गैलरी में दिखाई देंगी और ना ही फाइल मैनेजर में शो होंगी। तो आज की वीडियो में मेरे पास दो स्मार्टफोन है, एक है टेक्नो स्पार्क 6 एयर और दूसरा है टेक्नो कैमन 16। क्योंकि इन दोनों में आपको HiOS version अलग अलग मिलता है। टेक्नो कैमन 16 में आपको HiOS version 7.0 मिलता है, जबकि टेक्नो स्पार्क 6 एयर में आपको HiOS 6.2 मिलता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोस्तों सभी Tecno Smartphones में आपको एक एप्लीकेशन प्री इंस्टॉल्ड मिलती है जिसका नाम है फ़ोन मास्टर, और इसे आप चाहे तो गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपके स्मार्टफोन में नहीं है। बाकी इसका जो लिंक है वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाकर आप गूगल प्ले स्टोर से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। HiOS 6.2 में जैसे ही आप अपना फ़ोन मास्टर ओपन करेंगे तो सामने ही आपको लास्ट में एक Vault के ऑप्शन मिल जाती है, और यही वो ऑप्शन है जहां पर आप अपनी फ़ोटोज़, वीडियोज़ और रिकॉर्डिंग्स को आसानी से हाइड करके रख सकते हैं। लेकिन HiOS 7.0 में आपको फ़ोन मास्टर के सामने ही Vault के ऑप्शन नहीं मिलती है। इसके लिए आपको इसके टूल बॉक्स में जाना होगा और जैसे ही आप टूल बॉक्स में जाएंगे इसके आपको सेकंड लास्ट में ऑप्शन मिल जाती है Vault की, और यहीं पर आप अपनी फ़ोटोज़, वीडियोज़, रिकॉर्डिंग्स को हाइड करके रख पाएंगे। तो सबसे पहले आपको एक 4 डिजिट का जो पासवर्ड है वो सेट करना होगा। उसके लिए आपको सबसे पहले डबल हैश लगाना होगा, यानी कि अगर मैं अपना पासवर्ड रखना चाहता हूँ 8055, तो मुझे यहाँ पर सबसे पहले टैप करना होगा हैश हैश 8055, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं, जिससे कि आपका जो पासवर्ड है वो थोड़ा सा Unique बन जाता है और कोई भी आपका पासवर्ड इतनी आसानी से क्रैक नहीं कर पाएगा। उसके बाद आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन सेट करना होता है, जिससे कि अगर आप अपना पासवर्ड कभी इन फ्यूचर भूल जाते हैं तो इसकी मदद से आप अपना पासवर्ड आसानी से रिकवर कर पाएंगे। और जैसे ही आप अपना सिक्योरिटी क्वेश्चन ऐड कर देते हैं वैसे ही आपका जो Vault है वो यूज़ करने के लिए रेडी हो जाता है। अब यहाँ पर आप अपनी फ़ोटोज़, वीडियोज़ और रिकॉर्डिंग्स को आसानी से ऐड करके रख सकते हैं। फ़ोटोज़ ऐड करने के लिए आपको सबसे पहले पिक्चर वाले ऑप्शन में जाना होगा। पिक्चर्स वाली ऑप्शन में जाने के बाद आपको बॉटम राइट साइड में एक प्लस का आइकन मिल जाएगा। प्लस के आइकन पर टैप करने के बाद अपने गैलरी में से आप जो भी फोटोज़ हाइड करके रखना चाहते हैं उन्हें सेलेक्ट कर लीजिए। अपनी फ़ोटोज़ को सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे दिए गए कंफर्म के बटन पर टैप कर देना है। उसके बाद इस प्राइवेट एल्बम को ओके कर देना है। अब आपने जितनी भी फ़ोटोज़ सेलेक्ट की थी वो सारी की सारी आपकी प्राइवेट एल्बम में ऐड हो चुकी हैं और आपकी जो गैलरी है उसमें से सारी की सारी फ़ोटो जो आपने सेलेक्ट की थी वो यहाँ से गायब हो चुकी हैं। और कुछ इसी तरह से ही आप अपनी वीडियोस और ऑडियो रिकॉर्डिंग्स को भी Vault में ऐड करके रख सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों HiOS 7.0 में आप Vault को गैलरी से ही एक्सेस कर सकते हैं। इसके लिए आपको गैलरी के अंदर जाना होगा और गैलरी के बॉटम राइट साइड में आपको टूल्स की ऑप्शन मिल जाती है, जहां पर आपको सेकंड ऑप्शन मिलती है Vault की, और यहां से भी आप अपने Vault को आसानी से एक्सेस कर पाएंगे। और कुछ इसी तरह से आप HiOS 6.2 और उससे नीचे HiOS version वाले स्मार्टफोन में अपनी फ़ोटोज़ और वीडियोस को हाइड करके रख सकते हैं, लेकिन इसमें आपको जो Vault का एक्सेस है वो गैलरी से नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको फ़ोन मास्टर में जाकर ही Vault को एक्सेस करना पड़ेगा। दोस्तों कुछ इस तरह से आप अपनी फ़ोटोज़, वीडियोज़ और रिकॉर्डिंग्स को आसानी से हाइड करके रख सकते हैं किसी भी Tecno Smartphone में। और दोस्तों अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।